मेना डाइपर गीला हो जाएगा मैं English with दीहाती मैडम दीहाती मैडम बिटा पापा बोलो पापा बोलो दीहाती मैडम वी वांट तू स्पेक लाइक अमरिकंस एंद इस अधा ममम मेड को दूद दो और बोटल में गरिम करके माइक्रोवेव में हेई गाइस वेलकम बैक टू सर्तास सर्की क्लास भाई आज की वीडियो खास तोर पर बनाई है मैंने बहाना बनाने वालों के लिए जो लोग बहाना बनाते हैं बहाना बनाना पसंद करते हूं उनको यह वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए जैसे कि आप जानते हैं कि मैं इंग्लिश का content बनाता हूं YouTube और Facebook पर और इंग्लिश बनाता हूं लाखों लोगों को अपने देश में देश से बाहर विदर्शों से लोग मुझे देखते हैं और अपनी पूरी जिंदगी में मैंने एक प्रकार के लोग तो जरूर देखे हैं और बहुत ही जादा ताद में देखे हैं और वो वो लोग होते हैं जो बहाना बनाते हैं पता है कैसा बहाना अंग्रेजी ना बोलने का बहाना उनका ये कहना है कि English हम इसलिए नहीं बोलते हैं, क्योंकि गलत ना निकल जा, इसलिए डर लगता है, मतलब शर्म आती है, गलत बोलेंगे न कोई हसेगा, या थोड़ी personality अच्छी हो जाना, तब मज़े से बोलेंगे, तब ज़र अच्छे से बोलेंगे, अरे सर अभी वो टूटी-फूटी आती ह अभी बोलेंगे नहीं, सबसे बड़े बहाने बाज हो तुम लोग, जिस इंसान ने अपनी जिन्दगी में शर्म की और बहाना बनाया, ये कि मुझे इंगलिश सही बोलनी आएगी, मैं तब बोलूँगा, जिन्दगी में ऐसा नहीं होने वाला है, आज मैं आपको एक ऐसे इंसान का एक्जामपल दूगा, जिनका मैं खुद फैन हो गया हूँ, चलिए पहले उनके बारे में बताता हूँ, उनका नाम है यशोदा जी, और वो उत्तर प्रदेश की रहने वाली है, और अभी हाल ही में उन्होंने एक यूट्व चैनल क्रिएट किया है, जिसका नाम ह इंग्लिश विद दिहाती मेडम, आपका भी सोच सकते हैं ऐसे किसी चैनल का नाम, अगर मैं आपसे कहूँ कि यूट्व चैनल क्रिएट कर लो, बड़ा अच्छा सा नाम सोचोगे, ओ इंग्लिश विद इंग्लिश मैन, या इंग्लिश विद परसनालिटी परसन, या इस सही ही पता लगता है कि आप कितनी एक क्रिएटिव हैं, मैडम का जो ये चैनल है, मैडम ने इंग्लिश में इसमें content डालती हैं, इंग्लिश में बात करती हैं, आप कभी उनका background देखना, किस background पर वो वीडियो बनाती हैं, किस तरह के equipment वो यूज करती हैं वीडियो बनाने क होना चाहिए, we want to speak like Americans and this and that, वो सब नहीं, सबसे पहले आप ये decide कर लीजे कि आपको करना क्या है, और यार कर डालो किसी की शर्म मत करो, जब मैंने मैडम का content देखा, ये शुदा मैडम का और ये जो चैनल है English with देहाती मैडम, तो पहली बार तो मैं नाम सुनकर चौग गया मैंने का शायद किसी ने मजाग में कोई channel बनाया है, कोई funny wines होगी, कुछ comedy content होगा, लेकिन जब मैंने ये content देखा, तो मुझे लगा कि यार, ये ही तो चीज में तलाश रहा हूँ, ये ही तो चीज में कभसे लोगों से बोल रहा हूँ कि यार, please, शर्म छोड़ दो, जैसे तुम हो वैसे रहो, और मैं हमने ये प्रूव कर दिखाया, इसे कहते है, real personality, fake personalities हमने life में बहुत देखिए, हम जैसे होते हैं, वैसे show off नहीं करते हैं, वैसे लोगों से मिलते नहीं है, वैसे वीडियो में अलग नजर आते हैं, personality अलग होती है, लेकिन ये बिलकुल घलत है, तो यहां पे एक कुल मिलाके, बात मुद्धे पर आ जाते हैं, में मेरा यही कहने का मकसदार, आज ये वीडियो जो मैं बना रहा हूँ, वो इसलिए बना रहा हूँ, कि आप अगर English बोलना चाहते हैं, तो सबसे बड़ी जो आपकी दुश्मन है, वो है आपकी शर्म, जिस कभी आपने चोटा बच्चा आपके घर में, आपके आसपरोबस में, आपके महले में, आपके रिष्तेधार में होगा, आपने देखा हeffective कि कभी वह जो भी वादशाया, बोलते हैं, माली चाहिए, हिंदी फ्लूएंट नहीं बोलता है, हमेशा तुटला के बोलता है, हकला क बोलता है, कोई भी word, और आपको कितना मज़ा आता है उसकी word सुनकर, बिटा पापा बोलो पापा बोलो वो पाप, बस इतना बोलके चुप जाता है, बिटा मम्मी बोलो मम्मा, ऐसे बोलके चुप जाता है, अगर वो बच्चा सोच ले, ओ शर्म आरी हो मुझे, मुझे तो मैं बोलना शुरू करूँगा आपको लगता है कभी पो जिन्दगी में बोल पाएगा not at all हमेशा कोई भी बच्चा जब चलना सीखता है तो पहले लड़ खडाता है और यही English में यही language में होता है कि हमेशा आपको गलत से ही शुरुआत करनी है यहाँ पे मैम का example यह बताने क माई ने रखता है आपके अंदर हैजिटेशन डर है या नहीं है आप कितना भी अच्छा बोल लो अगर मैं स्टेज पर खड़ा कर दूँ न और 5000 लोग सामने कड़ेंगे और माइक थमादू पैर का आपने लग जाएंगे नीचे से इसके लिए जिगर चाहिए हो था जिग जो मैं आपने करके दिखाया है तो मैं यही काऊंगा इस चैनल को आप देखें इंग्लिश विद्याती मैडम और यहां से सीख ले कि किस तरह से जो आप है वो आप बने डरे नहीं और मैं आपसे भी काऊंगा अपनी वीडियो बनाओ इंग्लिश बोल ले कि आप पोस्ट म तो यही काऊंगा और हां यह सुदा मैं आपको salute बहुत अच्छा content आप बना रही है और आपने सीख दी है students को उन लोगों को जो अपना जो एक target खो चुके हैं अपना हिम्मत हार चुके हैं इंग्लिश सीखने की काम से नहीं होगा आप उनके लिए inspiration है आप उनके लिए एक आप पाउर है और आप से वो सीख सकते हैं इस वीडियो को सबके साथ share कीजिएगा और अगर कोई comment हो तो comment section आपी के लिए बना है और हाँ जात जाते एक टुच्चा सब प्यारा सा लाइक दे कर जाना